जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं, लिंक एक्टिव कर दिया गया है। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप लोगों को एमपी पुलिस कांस्टेबल 2023 का फॉर्म फिलअप करना होगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख पा रहे होगे पुलिस मुख्यालय गृह पुलिस विभाग मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत आरक्षक संवर्ग कार्यपालिक की सीधी भर्ती हेतु चयन परीक्षा 2023। ठीक है, यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि आवेदन जो है आप आज से यानी 26 जून से लेकर जो है 10 जुलाई तक कर पाएंगे। ठीक है, यानी 15 दिन का समय आप लोगों को दिया है आवेदन करने के लिए। ठीक है, तो आवेदन कैसे करना है, प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ठीक है, पूरा प्रोसेस रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक का पूरा यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। पोस्ट प्रेफरेंस कैसे चुनेंगे, ठीक है, सारी डिटेल्स। तो यहाँ पर वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। आप घर बैठे भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन जो है फॉर्म फिलअप का वीडियो देखने के बाद आप उसे ये रहेगा कि आप जो है कैफ़े से ही फॉर्म फिलअप करवाएं, क्योंकि अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आप जो है यहाँ पर मोबाइल से रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, आपको जो है उसके लिए कैफ़े जाना पड़ेगा। ठीक है, उससे ही जो है आप लोगों का रजिस्ट्रेशन सही हो पाएगा। यहाँ पर आप फॉर्म भरने के लिए क्या करना है, सबसे पहले देख पा रहे होगे चौथे नंबर पे जो दिया हुआ है, ठीक है, इस पर आप लोगों को आना है और यहाँ पर आप देख पा रहे होगे ये जो दिया हुआ है ग्रीन कलर का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। ठीक है, इसमें आप लोगों को जो है यहाँ पर टिक मार्क कर लेना है। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है इसमें आप लोगों को घोषणा पे टिक मार्क करना है और यहाँ पर आगे बढ़ाए पर क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देखिए ये है आप लोगों का यहाँ से शुरू होता है फॉर्म और यहाँ पर सबसे पहले आपको पंजीकरण नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालना है। ठीक है, उसके बाद एक कैप्चा है और कैप्चा डाल के यहाँ पर आपको सत्यापन कर देना है। अगर ये नहीं है, पंजीकरण आपने नहीं किया है व्यापम का, ठीक है, तो आप सबसे पहले पंजीकरण करेंगे। तो उसके लिए क्या करना है, आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। ठीक है, प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पे आपको सबसे पहले क्लिक करना है और जिनका प्रोफाइल ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, ठीक है, जिनके पास जो है प्रोफाइल का जो है आईडी है, ठीक है, आईडी नंबर है, तो आप उसको वीडियो को आगे से आप देख लीजिएगा। ठीक है, तो ये आ जाएगा पेज। इसके बाद यहाँ पर क्या करना है, ये चीज़ आप देखेंगे। आगे आपको फिर से जो है इसी पेज पे आ जाना है और यहाँ पर आपको उम्मीदवार प्रोफाइल सॉरी उम्मीदवार प्रोफाइलिंग पर क्लिक कर देना है। ठीक है, आप जैसे ही उम्मीदवार प्रोफाइलिंग पर क्लिक करेंगे आगे का स्टेप यहाँ पर आप देखिए स्टेप बाय स्टेप।
अब यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज आप लोगों के सामने ओपन होकर आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको पूछा है प्रोफाइल आईडी है तो नहीं है, ये चीज़ आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है, जो कि यहाँ पर मैं इसे हाँ करता हूँ तो आपको जो है यहाँ पर आपकी आईडी और पासवर्ड डालने होंगे। ठीक है, हम कर रहे हैं नया रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पर आप लोग जो है नहीं करना है। ठीक है, अब नहीं यहाँ पर करेंगे, उसके साथ यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका एक्टिव मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप लोगों को फिल कर देनी है और यहाँ पर जो कोड दिख रहा है इसको यहाँ पर आपको डाल देना है।
इस डालने के बाद यहाँ पर आपको ओटीपी प्राप्त करे पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर, ठीक है, आपका ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद यहाँ पर आपको जो है ओटीपी सत्यापन कर देना है। ओटीपी डाल के यहाँ पर सत्यापन जो है मैं कर देता हूँ और जैसे मैंने सत्यापन किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य पंजीकरण क्रमांक और प्रोफाइलिंग आईडी यहाँ पर पूछा है, जो कि आपके मोबाइल नंबर पर जो है यहाँ पर आने वाली है, ठीक है। तो मोबाइल नंबर पर आपका पासवर्ड भी आ जाएगा और पंजीकरण क्रमांक भी जो है यहाँ पर आ जाएगा। तो वहाँ से आप जो है यहाँ पर डालिएगा, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर डालने के बाद देखिए जैसे आप डालेंगे तो यहाँ पर आपका जो है केवाईसी आपको सबसे पहले करना होगा। केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पर जो है आपका सबसे पहले आधार क्रमांक है तो अगर आप हाँ कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप ना कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको केवाईसी ओटीपी द्वारा सत्यापन करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो है ओटीपी के द्वारा आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि आपके मोबाइल नंबर पर ये ओटीपी आएगा या फिर आप फिंगरप्रिंट लगाकर भी जो है केवाईसी को सत्यापन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जो है ओटीपी क्लिक करूँगा और यहाँ पर फिर जो है आप लोगों को आगे बढ़ाए पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आपने किया तो यहाँ पर ई केवाईसी का ओटीपी आपके जो है मोबाइल नंबर पर यहाँ पर भेज दिया जाता है और यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका आधार नंबर पूछा जाएगा, क्योंकि आपने यह सिलेक्ट किया था। आधार नंबर आपको यहाँ पर डाल के जो ये नंबर दिए हैं ये डाल के आपको जो है जनरेट केवाईसी ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज आप लोगों के सामने जो है ओपन होकर आ जाएगा, जो कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको जो है ओटीपी डाल देना है, जो कि आपके आधार कार्ड नंबर से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर यहाँ पर आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने कर दिया है और यहाँ पर गेट डिटेल्स पर क्लिक करता हूँ। अब देखिए यहाँ पर अब ये पेज जो है ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपको व्यक्तिगत जानकारी जो है सही सही भरनी है, क्योंकि व्यापम का जो पंजीकरण है वो एक बार होता है, ठीक है, बार बार नहीं होता है। तो यहाँ पर आप अपना जो नाम है वो दसवीं की मार्कशीट के अनुसार जो है भरेंगे। उसके बाद आवेदक का जो उपनाम यहाँ पर डालेंगे कि आपका जो है उपनाम क्या है, ठीक है, जो भी है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो पिता या पति का नाम आप डाल सकते हैं। अगर विवाहित है तो आप पति का नाम डालेंगे, अगर आप नहीं है तो आप यहाँ पर जो है अपने पिता का नाम डालेंगे। उसके बाद आपकी माता का नाम यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद दसवीं की मार्कशीट के अनुसार यहाँ पर आपकी दस जो जन्मतिथि दी है दसवीं की मार्कशीट में वो यहाँ पर आप लोगों को जो है फिल करनी है, ठीक है। जिस टाइप से यहाँ पर मैं स्लैश दे के कर रहा हूँ उसी टाइप से आप लोगों को यहाँ पर करनी है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो अगला यहाँ पर पूछा है क्या आप जो है मध्य प्रदेश के मूल निवासी है, अगर है तो आप यस करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पर आप लोगों को नहीं करना है। अगर आप यहाँ पर नहीं करते हैं तो आप ये फॉर्म जो है वो जनरल कैटेगरी से आपको फिल करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं यस करूँगा, सॉरी नहीं करूँगा और यहाँ पर फिर आप जो है आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर आप लोगों को लिंग जो है सिलेक्ट कर लेना है, आप पुरुष है या महिला है। अब यहाँ पर आप जैसे ही आपने सिलेक्ट किया तो आप नीचे आ जाएंगे और नीचे आप यहाँ पर जो है आपका ई डब्ल्यू एस की श्रेणी अगर आपकी है तो आप यहाँ पर यस और नो कर सकते हैं। उसके बाद आपका शैक्षणिक स्तर क्या है, ठीक है, आपने हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या रखी है वो यहाँ पर आप लोगों को जो है चूज़ कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे निवास क्षेत्र आप ग्रामीण से है या फिर शहरी से है, या आप अपने हिसाब से जो है सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद विकलांगता का पंजी, विकलांगता का यहाँ पर विवरण आप लोगों को पूछेगा। अगर आप विकलांग है तो आप इसकी जानकारी यहाँ पर देंगे, कितने प्रतिशत विकलांग है, ठीक है, किसमें विकलांग है, ये सभी जानकारी। वैवाहिक विवरण, अगर आप वैवाहिक है तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को जानकारी देनी है, ठीक है, कब आपका विवाह हुआ था, ठीक है, बच्चों की संख्या वगैरह ये जानकारी आप लोगों को यहाँ पर देनी है। आगे यहाँ पर आएंगे आप तो आगे को जो है यहाँ पर व्यवहार पत्र के लिए जो है वर्तमान पता आप लोगों को पूछा जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखेंगे तो आपका मकान नंबर, ठीक है, फिर आपका गाँव शहर का जो है वार्ड नंबर बोल सकते हो या फिर आप क्षेत्र की कॉलोनी की जानकारी, ठीक है, तहसील, ठीक है, तहसील के बाद जिला, जिला के बाद आप जो है यहाँ पर आप लोगों का जो है स्टेट, आप पिन कोड वगैरह यहाँ पर आपकी डिटेल्स जो है बेसिक आप लोगों को पूछा है। ये आप लोगों को जो है जानकारी सही सही फिल करनी है, जो कि आधार कार्ड में लगभग ये जानकारी रहती है। उसके बाद आप यहाँ पर आएंगे नीचे तो आप देखेंगे आप लोगों को जो है यहाँ पर मोबाइल ईमेल जो है आपको देना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए संलग्न दस्तावेज, ठीक। अब यहाँ पर यहाँ पर आपको पूछा है कि आपके चेहरे पर कोई मास्क है तो यहाँ पर आप यस या नो कर सकते हैं, ठीक है। उसके साथ यहाँ पर परीक्षा के जो है प्रस्तुत किए जाने वाला आप लोगों का पहचान पत्र, तो आप यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे। जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपको क्या वहाँ पर जो है पूछा जाएगा, ठीक है। आधार कार्ड का नंबर आप डाल सकते हैं और आधार कार्ड का जो है आधार क्रमांक भी यहाँ पर आप लोगों को देना होगा। बायोमेट्रिक परीक्षण, क्या आपने फिंगरप्रिंट बायोमेट्रिक में कोई अगर प्रॉब्लम आती है तो आप इसे यस और नो कर सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं आती है तो यहाँ पर नहीं करेंगे, अगर आती है तो क्या कारण आता है वो भी यहाँ पर आप लोगों को देना है, ठीक है। अगला यहाँ पर आप क्या बैंक खाते का विवरण देना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप बैंक खाते का जो है विवरण अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अन्यथा इसका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है, तो इसे मत दीजिएगा। अब यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर अगर आप ऐसा करते हैं तो यहाँ पर खाते का विवरण आप लोगों को देना है, आईएफएससी कोड, खाता संख्या, बैंक का नाम, ठीक है, आपका जो है पूरा यहाँ पर डिटेल्स बैंक की आप लोगों को दे देनी है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो घोषणा पत्र पे आप लोगों को क्लिक कर देना है और यहाँ पर पंजीकृत पर क्लिक जो है क्लिक कर देना है। अब जैसे ही पंजीकृत पर क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने नया पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपका फोटो और आईडी जो है आप लोगों को संलग्न करना है, ठीक है। फोटो कैसी होनी चाहिए यहाँ पर आपको देखेंगे तो ये आप लोगों को सबसे पहले जो है टेम्पलेट यहाँ पर आप लोगों को डाउनलोड करनी होगी, जो कि दो सौ बीस के बी की होगी। अब देखेंगे ये जो टेम्पलेट यहाँ पर आप लोगों के सामने आएगी, यहाँ पर देखिए ये फोटो का साइज भी यहाँ पर दिया हुआ है और हस्ताक्षर भी दिया हुआ है। ये जो आप लोगों को ये प्रिंट दिखाई दे रहा है, ये पेज जो दिखाई दे रहा है, ये पेज को आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन ये जो ऊपर लिखा है सो घोषणा पत्र वो लिखना है, यहाँ पर फोटो चिपकाना है अपनी, ठीक है, और यहाँ पर साइन करने के बाद इस टेम्पलेट को आप जो है अपलोड करना है, ठीक है। इसी टेम्पलेट को आप सबसे पहले प्रिंट करवाएंगे। प्रिंट करवाने के बाद जो है यहाँ पर जो आप लोगों को फोटो पूछा है साइज में और यहाँ पर आपके हस्ताक्षर, ठीक है, वो यहाँ पर आप जो है फिलअप करेंगे और यहाँ पर जो घोषणा पत्र है वो फिलअप करेंगे और इसे ही जो है आप लोगों को अपलोड करना है, ठीक है। आप ऐसे ही डायरेक्ट फोटो अपलोड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप फोटो का जो है आकार और साइज किस टाइप से रहने वाला है, फोटो में नाम वगैरह की जानकारी भी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। फोटो किस टाइप से चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो में आप लोगों का नाम चाहिए और नाम के साथ आपकी जब खिंचवाए है तो लगभग तीन महीने पहले का फोटो आप लोगों का होना चाहिए, ठीक है। जो कि यहाँ पर आप लोग फोटो चिपकाएंगे, आपका नाम फोटो के ऊपर और वहाँ पर जो खिंचवाने की डेट है वो यहाँ पर आप लोगों को दे देनी है, ठीक है। अब इतना करने के बाद आप यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आप लोगों को जो है फोटो और जो सिग्नेचर है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो है आप लोगों का टिक कर देना है। आपके फोटो आप लोगों को सही दिखाई दे रही है, ठीक है, सिग्नेचर आप लोगों का सही दिखाई दे रहा है, ये इस पर आपको टिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर जो है फॉर्म रिजेक्शन में जो है प्रॉब्लम करती है। अब यहाँ पर आपको आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने हैं, जैसे जन्मतिथि प्रमाण पत्र, ठीक है, दसवीं बारहवीं या फिर आप टेंथ की मार्कशीट यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर फिर आपका एस टी एस सी का जो है सर्टिफिकेट, ठीक है, और यहाँ पर अगर आप दिव्यांगता सिलेक्ट किए हो तो यहाँ उसका प्रमाण पत्र और फिर चिकित्सा का प्रमाण पत्र अगर आपने सिलेक्ट किया है तो ठीक है, वैसे दसवीं और जो है यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र ही अपलोड करना है। अब उसके बाद जो है यहाँ पर आप जो है ये सभी डॉक्यूमेंट्स जब अपलोड कर देंगे तो यहाँ पर सबमिट डिटेल्स पर आप लोगों को जो है क्लिक कर देना है।
ठीक है। जैसे ही सबमिट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर व्यू प्रोफाइल रिसिप्ट पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने जो है आपका जो भी आप लोगों ने जानकारी दी है आपका जो है प्रीव्यू यहाँ पर ओपन होकर जो है आ जाता है और उसको जो है आप देख लीजिएगा कि आपने सही सही जानकारी।
तो फाइनली अब यहाँ पर आप लोगों का व्यापम का जो पंजीयन है हो चुका है, प्रोफाइल बन चुका है और आपने प्रिंट भी ले लिया है। अब आपके पास आपका जो है पंजीकरण नंबर भी है और पासवर्ड भी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जिन लोगों के पास ऑलरेडी पंजीकरण पहले से है उनको यहाँ पर दो निर्देश दिए हैं कि आपको आवेदन भरने से पहले जो है आपका ई के वाई सी जो है प्रक्रिया करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप आएंगे, अब आवेदन कैसे फिलअप भरना है, देखिए यहाँ पर उसी पेज पे आप आ जाएंगे और यहाँ पर आपको जो है इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो इस पर आप क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे अगला पेज आपके सामने आ जाएगा। इसमें आप टिक मार्क करके यहाँ पर आपको आगे बढ़ जाना है। अब जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे देखिए यहाँ पर आप लोगों को आपका पंजीकरण संख्या, ठीक है, और यहाँ पर आपको जन्मतिथि जो है यहाँ पर डालनी है, ठीक है। तो मैं ये डिटेल डालता हूँ, उसके बाद जो है यहाँ पर आगे जाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को सबसे पहले तो आपका जो है प्रोफाइल की ई के वाई सी कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद ही जो है ये आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोफाइल को एडिट करने के लिए, ई के वाई सी करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को जो है इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। एडिट प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पे जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है इस तरीके का पेज ओपन होकर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सामान्य पंजीकरण क्रमांक यहाँ पर आपको डालना है, जो आपका पंजीकरण नंबर है और जो पासवर्ड है, ठीक है। पासवर्ड अगर आपको नहीं पता है तो आप जो है फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं, ठीक है, है ना। प्रोफाइल वाले पे इसमें ऑप्शन मिल जाएगा आपको पासवर्ड फॉरगेट करने का। तो आप लोगों को यहाँ पर पंजीकरण नंबर और पासवर्ड डाल के जो है एडिट प्रोफाइल प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर जो पंजीयन नंबर है वो डाल दिया है, पासवर्ड डाल दिया है, कैप्चा डाल के यहाँ पर प्रोसेस फॉर एडिट पर क्लिक कर दूंगा। अब जैसे ही क्लिक करूंगा देखिए यहाँ पर आपके सामने इस टाइप का पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर क्या बोला है, प्रोफाइल पंजीयन ई के वाई सी, ठीक है, सत्यापन फॉर्म, ठीक है। क्या आप अपनी प्रोफाइल ई के वाई सी के द्वारा सत्यापित करना चाहते हैं अथवा अपनी प्रोफाइल ई के वाई सी फील्ड में संशोधन करना चाहते हैं, ठीक है, हाँ, ठीक है। विकल्प का चयन करना है कि ई के वाई सी ओ टी पी द्वारा सत्यापित करना है बायोमेट्रिक। अगर आप घर बैठे कर रहे हैं तो आपको जो है ओ टी पी द्वारा कर लेना है, ठीक है, क्योंकि आपके पास फिंगरप्रिंट वाली मशीन तो होगी नहीं। उसके बाद यहाँ पर ई के वाई सी पे क्लिक करना है, ठीक है, और यहाँ पर आगे बढ़ाए पे क्लिक करना है। देखिए ओ टी पी वाला सिलेक्ट करना है आपको, ठीक है, बायोमेट्रिक नहीं करना है। उसके बाद आगे बढ़ाए पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर जैसे ही करेंगे देखिए ओ टी पी आपके जो है ई के वाई सी द्वारा सत्यापित आधार क्रमांक यहाँ पर आपको डालना है, ठीक है, जो भी आपका आधार क्रमांक है वो यहाँ पर आपको डालना है, ठीक है। आधार क्रमांक डालने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक कैप्चा डाल के जो है जनरेट ई के वाई सी ओ टी पी पे क्लिक करना है, तो आपके मोबाइल नंबर पर जो है ओ टी पी आ जाएगा। यहाँ पर मैंने आधार डाल दिया है, इसके बाद जनरेट ई के वाई सी ओ टी पी पे क्लिक करूँगा, ठीक है, ओके कर देना है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कुछ अगर गलत होगा तो इसको आपको टिक कर देना है, ठीक है, ये बता देगा। उसके बाद यहाँ पर जनरेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए ये आपके सामने आ गया है। अब यहाँ पर आप लोगों को जो है देखिए ये ओ टी पी आपको प्रविष्ट करना है, जो भी आपके मोबाइल नंबर है, ठीक है, वो आधार कार्ड से लिंक होगा, उस पर ओ टी पी आ जाएगा, ठीक है। तो ये ओ टी पी मैं यहाँ फिलअप करता हूँ, उसके बाद जो है आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। तो ये ओ टी पी मैंने यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको टिक मार्क करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको गेट डिटेल पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ये आपके सामने आपकी प्रोफाइल आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आपको प्रोफाइल एडिट जो भी करना है, ठीक है, उसमें यहाँ पर आप जो है यदि आवेदक जो है लोकोमोटर डिसेबल एलडी है तो डिसेबिलिटी यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है। वो यहाँ पर जो भी आपको लग रहा है कि यहाँ पर मैं एडिट करना चाहता हूँ, कुछ बदलाव हुए हैं, तो वो यहाँ पर आप करेंगे। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जो भी आप करना चाहते हैं, ठीक है, वो यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो आप करिए, वरना था यहाँ पर आप घोषणा पत्र पर क्लिक करके पंजीकरण संशोधन पर क्लिक कर सकते हैं। अब दोबारा यहाँ पर आप लोगों को फिर से उसी पेज पे आ जाना है, ठीक है। ई के वाई सी हमने कर ली है, प्रोफाइल में जो एडिट करना था कर लिया है। अब यहाँ पर आपको जो है उम्मीदवार प्रोफाइलिंग पर क्लिक करना है, सॉरी ये आवेदन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप आवेदन करेंगे फिर से वही प्रोसेस रहेगा, यहाँ पर आगे बढ़ाए पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपका पंजीकरण नंबर डालना है और फिर से जो है यहाँ पर आपको आगे बढ़ जाना है। अब यहाँ से जैसे ही आप आगे बढ़े पे क्लिक करेंगे तो कुछ तरीके का पेज आ जाएगा, आपकी प्रोफाइल आपके सामने आ जाएगी पूरी डिटेल, ठीक है, जो आपने एडिट करी है। अब यहाँ पर आप लोगों को नीचे आ जाना है, इस पर आप लोगों को जो है आगे बढ़ाए पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप आगे बढ़ाए पे क्लिक करेंगे ये पेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देखिए ध्यान से क्या क्या करना है, ठीक है। यहाँ तक तो आप लोगों को जो है कुछ नहीं करना है बत्तीसवें पॉइंट तक, ठीक है। उसके बाद तैंतीसवां पॉइंट है, ठीक है। तैंतीसवें पॉइंट के बाद यहाँ पर आप देखेंगे इसमें आप लोगों को जो है भूतपूर्व सैनिक है, संवर्ग, ठीक है, भूतपूर्व सैनिक, स्वयंसेवी नगर, बिना वर्ग, तो यहाँ से आप बिना वर्ग सिलेक्ट करेंगे, अगर इसमें से कुछ है तो आप इसको दे सकते हैं, ठीक है। यदि आप भूतपूर्व सैनिक है तो यहाँ पे आपको उसकी डिटेल देनी है, ठीक है। मध्य प्रदेश के मूल निवासी आपका गृह जिला, ठीक है, यहाँ पर अठतीसवें पॉइंट में आपका गृह जिला जो भी है वो यहाँ पर आप डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद सैंतीसवां पॉइंट यहाँ पर आप देखिए, इसमें बोला है कि शासकीय मंडल स्थायी संस्था के कर्मचारी अथवा नगर सैनिक है, ठीक है, तो आप इसको जो है हाँ और ना कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको हाँ करूँगा, ठीक है। यहाँ पर आ, फिर यहाँ पर क्या आप विक्रम पुरस्कार सम्मानित है, तो यहाँ पर आपको जो है हाँ है तो हाँ करना है, जहाँ पर हाँ है तो हाँ करना है, ना है तो ना करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको जो है अगला यहाँ पर दिया हुआ है कि आप लोगों का जो है क्या विधवा तलाकशुदा इस टाइप से करें तो आप हाँ ना कर सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर क्या बोला देखिए, ये आप आदिम जाति अनुसूचित जनजाति जो भी वर्ग कल्याण के जो पुरस्कार होते हैं उससे पुरस्कृत है, तो आप यहाँ हाँ और ना कर सकते हैं, ठीक है। अब आप देखिए अब नीचे आपको आना है, सॉरी इसको मैं नो करूँगा। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे, देखिए इसमें आप आएंगे तिरालीसवें पॉइंट में, तो यहाँ पर आपको पढ़ लेना है ये क्या बोला है, ठीक है। हाल ही में भारत पाक संघर्ष, ठीक है, जो भी है वो यहाँ पर आप लोगों को जो है एनसीसी अगर आपके पास है तो आप हाँ कर सकते हैं, इनमें से कुछ भी अगर आपके पास है तो आप इसको हाँ और ना कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप चौवालीसवां में देखिए, देखिए अब यहाँ पर आप लोगों को आ, पोस्ट प्रेफरेंस के हिसाब से जो है आगे जो है न्यूनतम अर्हता है यहाँ पर आपको देनी है, ठीक है।
अभी एक प्रकार से आपकी पोस्ट प्रेफरेंस है, ठीक है। इन्होंने बोला है चौवालीसवीं नियम पुस्तिका को आप पढ़ लेंगे, उसके अनुसार आप अर्हता देंगे। तो आपकी शैक्षणिक योग्यता के हिसाब से आप पहला है आपका रेडियो ऑपरेटर में, ठीक है, और फिर है आपका जीडी में। तो अगर आपको जीडी वाला पहले प्रेफरेंस देना है तो आपको वाई पे क्लिक करना है, ये थोड़ा सा ये होगा। फिर उसके बाद आपको जो है एक्स पे क्लिक करना है, ठीक है। ये आपका जो है आपके द्वारा चुने गए विकल्प यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, ठीक है। ये अगर आपने गलत कर दिया तो फिर जो है उसको दोबारा अनटिक कर देंगे। और फिर अगर आपको लग रहा है कि मुझे रेडियो ऑपरेटर वाला पहले भरना है तो आप उसको पहले क्लिक करेंगे, फिर आप जो है वाई को क्लिक करेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप जो है अपनी पोस्ट प्रेफरेंस देंगे, ठीक है। तो ये आप लोगों का प्रोसेस रहेगा पोस्ट प्रेफरेंस का, अपनी योग्यता के अनुसार आप इसको चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पहले वाई करूँगा, फिर यहाँ पर जो है मैं एक्स कर दूंगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको पोस्ट प्रेफरेंस देनी है कि पहले आप जीडी के लिए जनरल ड्यूटी है उसके लिए कर रहे हैं, या फिर आप जो है रेडियो ऑपरेटर वाली जो पोस्ट है उसके लिए कर रही है। ये आपको जो है विशेष ध्यान देना है, बाद में आप लोगों को इसमें प्रॉब्लम होती है। अब आप नीचे आ जाइए। अब यहाँ पर आप देखिए पैंतालीसवां पॉइंट इन्होंने बोला है सामान्य ड्यूटी जीडी के गैर तकनीकी चयन किया जाता है, तो नीचे दिए गए विकल्प में प्राथमिकता की चयन कीजिए। देखिए आपने पहले यहाँ पर जीडी को पहले प्रेफरेंस दी है, उसके अनुसार आपका जो है किया जाता है। तो यहाँ पर जो है आप लोगों को जो है आरक्षक विशेष सशस्त्र बल केवल पुरुष उम्मीदवार हेतु, ठीक है, आरक्षक सामान्य ड्यूटी विशेष सशस्त्र बल को छोड़कर। तो देखिए आपको डिस्ट्रिक्ट वाली पोस्ट चाहिए तो आपको बी पे क्लिक करना पड़ेगा, और आप लोगों को जो है एस एफ चाहिए, एस ए एफ जो पोस्ट है उसके लिए आपको पहले ए चूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो है कर सकते हैं, जो आपको मैंने बी करा है फिर ए करा है, ठीक है। ये इस तरीके से आप लोगों को सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्लिक है तो सिलेक्ट जो है डायरेक्ट प्रेफरेंस, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर आपको क्लिक करके ये सारी चीज़ें जो है मिलेगी। अब यहाँ पर ये मैंने कर दिया है, ठीक है, ये आप वो जो है हो गई है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको आना है छियालीसवें पॉइंट में, ठीक है। देखिए ये यहाँ पर आपको बताना चाहिए कि आपने विकल्प क्या क्या चुना है, यहाँ पर बता रहा है इस तरीके से। फिर आप लोगों को जो है आपकी दसवीं की योग्यता आपको देनी है, ठीक है। आपकी दसवीं की योग्यता में रोल नंबर क्या था, उत्तीर्ण का हुआ, बोर्ड का क्या नाम था, ठीक है। बारहवीं में उसी तरीके से करना है और ये आपको जो है यहाँ पर भर देना है, ठीक है, आपने दसवीं और बारहवीं की डिटेल्स। अब देखिए सैंतालीसवां में आप लोगों को जो है वो जिला चुनना है कि आपको किस ज़िले में पोस्टिंग चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला दिया हुआ है नियुक्त हेतु ज़िले की प्राथमिकता, ठीक है। तो आप किस ज़िले में पोस्टिंग चाहते हैं वो यहाँ पर आपके सामने ज़िले आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले चुनना है जो जिस ज़िले को, जैसे उदाहरण के लिए मुझे उज्जैन चुनना है तो मैं उज्जैन पे सबसे पहले क्लिक करूँगा, ठीक है। उज्जैन पे यहाँ पर क्लिक करूँगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है हाँ पे क्लिक करूँगा। हाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो है ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। तो पहले हाँ करें, उसके बाद जो है ज़िला सिलेक्ट करें, ठीक है। ये आपको हाँ नहीं हाँ नहीं ये आपको करना है और अपने हिसाब से जो है जो भी ज़िला है, जैसे यहाँ पर मैं हाँ करूँगा फिर इस पर क्लिक करूँगा, इस तरीके से जो है आपको पहली दूसरी प्रेफरेंस जो है यहाँ पर देनी है। जो भी आप देना चाहते हैं वो यहाँ से आप जो है पोस्ट प्रेफरेंस जो है चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ से आप लोगों को ऑटोमेटिक जो है यहाँ पर ये जो है पद को अप डाउन के माध्यम से ऊपर नीचे आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आप कर सकते हैं। अब यहाँ से पोस्ट प्रेफरेंस आप अपने अनुसार चुनेंगे, मैं इसमें ज़्यादा कुछ आप लोगों को नहीं बता सकता।
अब यहाँ पर आप देखिए अड़तालीसवें पॉइंट में क्या है, मध्य प्रदेश रोजगार कार्यालय का आपके पास पंजीयन होना चाहिए, है ना। अगर है तो आपको जो है यहाँ पर हाँ करना पड़ेगा, ठीक है, हाँ करेंगे। उसके बाद जो है अगर नहीं है अदर स्टेट से तो आप नहीं करेंगे। फिर बोला है आवेदक सुनिश्चित कर लेवे कि नियम पुस्तिका एक बिंदु बारह के अनुसार न्यूनतम शारीरिक अर्हता रखते हैं, तो इसको आपको हाँ ही करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को शैक्षणिक अर्हता में हाँ करना है, ठीक है। उसके बाद दसवीं बोर्ड है, ठीक है, अनुसूचित जाति के उम्मीदवार है तो क्या आप दसवीं सेंसर बोर्ड से शिक्षा उत्तीर्ण है, ठीक है, तो ये आप लोगों के सामने जो है एसटी के लिए ही खुलेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए आप लोगों को नीचे आ जाना है। नीचे जहाँ पर ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है पचपनवा, ठीक है, इसमें आप लोगों को जो है परीक्षा शहर है, ठीक है, आप एग्ज़ाम देने कहाँ पर जो है जाना चाहते हैं वो यहाँ पर आप जो है सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सेकंड प्राथमिकता जो है आप देंगे कि कहाँ आप लोगों को जो है एग्ज़ाम देने जाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फिर आपको तीसरी प्राथमिकता देनी है जहाँ आप जाना चाहते हैं, उसी तरीके से चौथी प्राथमिकता भी यहाँ पर आप देंगे, ठीक है। तो मैंने इसको जो है चूज़ कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर घोषणा पत्र दिया हुआ है, ठीक है, घोषणा पत्र दिया हुआ है, इसको आपको टिक करना है और यहाँ पर आगे बढ़ाए पर क्लिक कर देना है।
अब आप जैसे ही आगे बढ़ाए पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को नीचे देखिए आना है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को दिख जाएगी, आपका एग्ज़ाम सेंटर वगैरह, आपकी पोस्ट प्रेफरेंस, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा कि आपने किस तरीके से जो है पोस्ट प्रेफरेंस जो है यहाँ पर भरी है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को सारी डिटेल देख लेनी है, ठीक है, सारी चीज़ें सही है या नहीं है। उसके बाद आप लोगों को जो है इसको प्रिंट कर लेना है। जैसे ही प्रिंट करेंगे, ठीक है, प्रिंट यहाँ पर आपको कर लेना है। आ, किसी भी इससे आप लोगों को इसमें प्रिंट नहीं हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर चलिए देख लेते हैं एक बार ट्राई करके। तो आप लोगों को इसको प्रिंट कर लेना है। अगर आप कैफ़े से भर रहे हैं तो यहाँ पर आप लोगों को आसानी से भरा जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, देखिए प्रिंट लेने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है, ठीक है। प्रिंट पहले करना है उसके बाद पेमेंट करना है, ठीक है, तो बाद में दिक्कत हो जाएगी आपको, ठीक है। प्रोसीड टू पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे और ये आपके सामने अगला पेज आ जाएगा। अब इसमें आप लोगों को जो है जैसे भी यूपीआई से अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो आप यूपीआई से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के से कर सकते हैं, ठीक है, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, या जिस भी तरीके से आप लोगों को यहाँ पर उचित लगता है आप पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक चीज़ बोला है कि अगर आपके खाते से राशि कट जाए तो राशि रसीद प्राप्त न हो तो कृपया पुनः भुगतान सत्यापित लिंक पर जाके जो है आपको प्रेफरेंस नंबर का उपयोग करके पेमेंट स्टेटस को देख लेना है, ठीक है, और पूरा पेमेंट होगा तभी आपका फॉर्म जो है एक्सेप्टेबल माना जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया फॉर्म फिलअप का। उम्मीद है सारी चीज़ें क्लियर हो गई है। कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।